हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना। मेरे चैनल Rina veg recipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही लाजवाब पनीर का सब्जी। बिना मलाई बिना क्रीम के हम मलाई जैसा क्रीमी पनीर का सब्जी बनाएंगे। बहुत ही लाजवाब बनेगा और बनाने में बिल्कुल आसान है। तो आइए बनाते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पनीर लिए हैं, लेकिन सारे पनीर को हम सब्जी नहीं बनाएंगे। इसमें से 50 ग्राम हम पनीर अलग निकाल लेंगे। तो ये हमने 50 ग्राम पनीर को अलग निकाल लिए हैं। तो आगे इसका क्या करना है अब हम इसे बाद में बताएंगे। पहले हम पनीर को पीसेज में काट करके ले लेंगे। बहुत ही लाजवाब पनीर का सब्जी बनेगा। तो आगे वीडियो में बने रहिए, तब आपको पता चलेगा कि किस तरीके से पनीर का सब्जी बना है। तो ये हमने सारे पनीर को पीसेज में कट करके ले लिए हैं। ये आप देख सकते हैं, इसे हम अलग-अलग कर लेंगे। और ये 50 ग्राम जो पनीर है इसे हम साइड में रख देंगे और 250 ग्राम पनीर का हम सब्जी बनाएंगे। एक बाउल में सारे पनीर को हम रख लेंगे। तो ये हमने बाउल में पनीर को ले लिए हैं। अब हमें कुछ मसाले डालने हैं। 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। सारे मसाले को हम अच्छे से हाथ से इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसाले जो है पनीर के ऊपर अच्छे से मिल जाए। और ये हमने मसाले को आप देख सकते हैं अच्छे से मिला लिए हैं। तो अब हम एक तवा या पैन लेंगे और उसे गरम करेंगे। यहाँ पर मैंने तवा लिया है। तवा के ऊपर हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छे से तवा के ऊपर फैला लेंगे। अब हम एक एक करके पनीर के पीस को तवे के ऊपर रखते जाएंगे। तो अब हम तवा के ऊपर सारे पनीर को रख लिए हैं। एक साइड जब अच्छे से पनीर सिक जाएगा तब हम इसे दूसरे साइड पलट लेंगे। इस तरीके से एक एक करके हम पलट लेंगे। इस तरीके से बनाने पर पनीर का सब्जी बहुत ही लाजवाब बनता है। और ये आप देख सकते हैं। तो पनीर को हमने अच्छे से पलट लिए हैं। पनीर सीख गए हैं। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। पनीर को हमने प्लेट में निकाल लिए हैं। यहाँ पर मैंने 2 टमाटर, 2 प्याज, 8 से 10 लहसुन और 1 इंच अदरक लिए हैं। टमाटर और प्याज को हम चॉप कर लेंगे। यहाँ पर हमने टमाटर प्याज को चॉप करके ले लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें 2 बड़े चम्मच तेल डालेंगे।
तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक प्याज सॉफ्ट ना हो जाए। तो हाई फ्लेम पे हम दो से तीन मिनट तक प्याज को पकाएँगे और लगातार इसे चलाते रहेंगे। प्याज के साथ ही लहसुन और अदरक डाल देंगे ताकि ये भी प्याज के साथ पक जाए। तीन मिनट के बाद प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम चॉप किया हुआ टमाटर डालेंगे। अब हम टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन को एक साथ पकाएँगे। तीन से चार मिनट तक इसे हाई फ्लेम पे पकाएँगे और बीच-बीच में इसे हम चलाते रहेंगे। चार मिनट हो गया है और ये आप देख सकते हैं टमाटर प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन को हमें ग्राइंड करना है तो प्लेट में निकालने के बाद इसे हम अच्छा से ठंडा कर लेंगे, उसके बाद ग्राइंड करेंगे। यहाँ पर हमने एक मिक्सी जार लिए हैं और ये जो पनीर का टुकड़ा 50 ग्राम हमने बचा कर के रखे थे उसे हम मिक्सी जार में डालेंगे और उसी बाउल से एक बाउल हम दूध लेंगे और इसे भी मिक्सी जार में डालेंगे। यहाँ पर हमने आठ से दस काजू लिए हैं, इसे भी मिक्सी जार में डालेंगे। तो सारे चीज़ों को हमने मिक्सी जार में डाल करके इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसे हम अच्छे से पीस लिए हैं और कितना अच्छा ये क्रीमी पेस्ट बना है। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसी जार में प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन को पीस लेंगे। तो ये ठंडा हो गया है तो इसी जार में हम डाल करके इसे भी पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इसे भी अब हम मिक्सी जार में बंद करके और इसे भी पीस लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा स्मूथ पेस्ट बना है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें थ्री टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज़पत्ता डालेंगे, एक बड़ी इलायची क्रश किया हुआ डालेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे। अब हम सारे मसाले को कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे। अब हमने जो टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट बनाया है उसे अब हम डालेंगे। एक से दो मिनट तक हम टमाटर प्याज को पकाएँगे। टमाटर प्याज पहले से ही पका हुआ है तो इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। और ये जो हमने ग्राइंड किए थे उसका पानी है तो इसे भी हम डाल देंगे, इसे वेस्ट नहीं करेंगे।
अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। सारे मसाले डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। मसाले को हमें तब तक पकाना है जब तक कढ़ाई से तेल रिलीज ना होने लगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक को मसाले के साथ हम अच्छे से मिला लेंगे। बिना क्रीम बिना मलाई के हम मलाई वाला पनीर का सब्ज़ी बनाएंगे। तो अब हम जो ये पनीर को सेद करके रखे हैं उसे अब हम डाल देंगे मसाले में। मसाले के साथ इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। पनीर का सब्ज़ी तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर खाइए, बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी लगती है पनीर का। अब हम यहाँ पर डालेंगे पनीर, दूध और काजू को जो हमने मिला कर के पीसे थे उसे अब हम डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये आप देख सकते हैं लाजवाब पनीर की सब्ज़ी बहुत ही क्रीमी बना है। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसी कटोरे से एक कटोरा पानी डालेंगे। ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो इसे अब हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये आप देख सकते हैं लाजवाब पनीर का सब्ज़ी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्ज़ी जो है अभी बहुत गाढ़ी है, तो एक कटोरा अभी और हम पानी डालेंगे। तो लगभग हम इसमें दो कटोरा पानी डाले हैं और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। आधा छोटा चम्मच Garam Masala डालेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और इसे भी सब्ज़ी के साथ हम अच्छे से मिला लेंगे। सब्ज़ी को हमें तीन से चार मिनट तक और पकाना है। तो ये आप देख सकते हैं सब्ज़ी में उबाल आ गया है और ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। पनीर का सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब बना है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास मलाई और क्रीम दोनों में से कुछ भी ना हो तभी भी आप मलाई वाला पनीर का सब्ज़ी बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो इस वीडियो को ज़रूर देखें कि बिना मलाई और बिना क्रीम के पनीर का सब्ज़ी कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं बिना क्रीम बिना मलाई के क्रीमी वाला पनीर का सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब बना है। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।